देश मेरा जल रहा है, आग लगी है सीने में, हुक्मरा सव्यफ्त है, खून गरीब का पीने में, तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूँ, घायल भारत चीक रहा है, चीक सुनाने आई हूँ मेरे प्यारे साथियों, मैं आरक्षी खुश्बू चोहान, केंद्रे रिजर पुलिस बल, आज सदन की राय से असहमत होते हुए, वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तूत करूँगी महोदय, दर्द हद से तब गुजरनी लगता है, जब मेरी आखों के सामने, ताज, पुलवामा, 36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर, और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के कामने आते हैं, उस पर मेरे प्रतिपक्षी महोदय का कहना ये, कि मानवा दिकारों के अनुपानला करते हुए, देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है, महोदय, आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी, हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत, आ आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते, मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ, महोदय, आज इन मानवा दिकारों के कारण, इन आतंक्यों के बंगलों की आकाओं की नाक्वनी हसती है, और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है, जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया, मांग का सिंदूर गया, नन्हे नोनि हालों की लंगोटियां चली गई, छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई, और आप के लिए तो एक आदमी मराह साहब, मेरे घर की तो नाम बदल दिये गए हैं परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंदे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्यूंकि महोदै भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता ह वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली गोली को ये तैकरना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है कि चाहिए वो किसी निर्दोश को लगे या ना लगे परंतु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए यदि ऐसा हुआ तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा नहीं तिल का ताड़ बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी और महुदे मानवाधिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ नहीं महुदे आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंकवाधियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी तो अभी 400 मिटर तक जाए क्योंकि आज हमारे देश के हालात कुछ ऐसे हो गए है कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हमीं तो बुनियाद हैं अंत्रिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है महोदे जब पुलवामा में 44 जवान सहीद हुए 36 गड़ में 76 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ परन्तु जब JNU विस्पित ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सरमिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ग्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की बेटी अपनी भारती सेना की तरफ से आज ये ऐलान करती हूँ कि उस घर में घुसकर मारेंगे जिस घर से अफजल निकलेगा वो कोख नहीं पलने दे मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की नियाएक प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोच नियाले के दरवाजी खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपाला करते दर्ती के घोर गुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है जैहिन जैभारत